सो हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने लगे हैं पार्ट टू किसका जी, अपने 2023 के UPSC CSAT exam का, UPSC CSAT exam का। बहुत मुश्किल माना गया था। देखिए पहले पार्ट में हमने जो क्वेश्चंस किए थे ना, उसमें से जो एक क्वेश्चन था ना, कौन से वाला याद होगा अगर आपने देखा होगा, जिसमें 25 रन्स बनाने थे ना, वही वाला एक क्वेश्चन था जो मुझे थोड़ा सा लगा था मुश्किल। अदरवाइज मैं नहीं कह सकता भाई कोई क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा भी मुश्किल लगा था। मतलब जिसमें क्या करना था, फोर्स थे, सिक्सेस थे और सिंगल लगाने थे, है ना। तो कहने का मतलब क्या है मेरा, ये वो क्वेश्चन था जो लेंथी क्वेश्चंस में से था, जिसमें से एग्जामिनर बोल रहा था कि भाई इसको अच्छे से सॉल्व करके मुझे दिखाओ, है ना। अब बात आती है बाकी क्वेश्चंस की। आज के क्वेश्चन ना कैलकुलेटिव नहीं है, थोड़े से लॉजिकल है। जो आज वाले क्वेश्चन है ना, some some logical questions are there. कुछ लॉजिकल क्वेश्चंस हैं जिनमें क्या करना है, जिनमें हमें कुछ लॉजिक समझ के करना है, ठीक है। मतलब हमें क्या करना है, हमें सोच समझ के इन क्वेश्चंस का आंसर देना है कि क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्या ये चीज़ हो सकती है, क्या वो चीज़ हो सकती है। तो चलिए करते हैं डिस्कशन, बट उसके पहले थोड़ा सा सोचो कि प्रिपरेशन स्टार्ट कैसे करनी है, कि प्रिपरेशन को how to start, what can we do, what can we do, है ना भाई, हम क्या कर सकते हैं। अब मेरी बात सुनो ध्यान से। मैं अगर आपको बोलूं कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे आपको कोई बुक नहीं चाहिए, मतलब कोई बुक नहीं देखनी, कुछ एक्स्ट्रा का मटेरियल नहीं चाहिए, सब यही मिलेगा, तो वो ज़्यादा बेटर है कि एज कंपेयर टू जिसने बोल दिया इस बुक से पढ़ लो, उस बुक से पढ़ लो, इस बुक से पढ़ लो, ये बुक ले लो, वो ज़्यादा बेटर है। मेरे हिसाब से एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे ज़ीरो बुक चाहिए मुझे, जहाँ पे सारे के सारे आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल रहे हैं, आपको क्लासेस भी मिल रही हैं, आपके डाउट सेशन भी हो रहे हैं, क्लियर, आपको वन टू वन मेंटरशिप भी मिल रही है। वो कैसे मिलेगी? वो मिलेगी जी आपको यहाँ पे। मैं अगर बेसिकली बात करूँ, ये क्या है, ये मेरा, ये है मेरा जीरो टू हीरो बैच। ये बेसिकली क्या है मेरा जीरो टू हीरो बैच। अब इसमें क्या है देखो जरा, अगर मैं टाइमिंग की बात करूँ, ये क्या है, तीन से लेकर साढ़े चार बजे तक ये बैच रहता है, clear. Four days a week batch है ये। टोटल लेक्चर्स कितने हैं इसमें, एक सौ अस्सी प्लस, जिसमें ए पार्ट है और मेरा क्या है, मेरा बी पार्ट है, जिसमें क्या है भाई, ए पार्ट में नब्बे लेक्चर्स हैं और बी पार्ट में क्या नब्बे प्लस लेक्चर्स हैं। अब ये वाले जो नब्बे लेक्चर है ना, ये आपको एक्चुअली बैच आपका क्या है, ऑनलाइन प्लस ये ऑफलाइन है। क्लियर? मतलब ये आपका लाइव बैच है। अगर आप ऑफलाइन लगाना चाहें तो सेंटर आके लगा सकते हैं, ऑनलाइन लगाना चाहें तो घर बैठ के लगा सकते हैं। क्लियर? अब देखो जरा, ये नब्बे जो लेक्चर है ना बेटा, ये वाले जो मेरे नब्बे लेक्चर हैं, ये कैसे हैं? ये मेरे को लाइव लेक्चर मिल रहे हैं और ये मेरे पास ऑलरेडी पोर्टल पे शेड्यूल्ड है। क्लियर? कैसे? देखो एक सौ अस्सी लेक्चर हैं, जो नब्बे लेक्चर आपको मिल रहे हैं इसमें पचास सौ क्वांट के लेक्चर हैं, पच्चीस आपके पास लॉजिकल के लेक्चर हैं और पंद्रह आपके पास इसमें इंग्लिश के लेक्चर रहते हैं। समझ आ गई बात? तो ये बहुत अच्छा आपके पास एक परफॉर्मेंस चार्ट बन गया। क्लियर? नेक्स्ट क्या है, ये वाले जो नब्बे प्लस लेक्चर है ये आपको देखो कैसे मिल रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर्स कितने आपके पास? पंद्रह। Previous MCQ session practice session कितने हैं? Fifty plus. Live mentorship session कितने आपके पास? Thirty plus. क्लियर? तो ये आपको ऐसे ही मिल रहे हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर ये ऐसे है तो आपको फायदा क्या है इसमें? ये एक्चुअली मेरा जीरो टू हीरो बैच क्यों कह रहा हूँ कि आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना। अगर आप कहते हैं कि भाई आपको क्वांट का कुछ नहीं आता तो मैं यहाँ पे आपको आज सारी चीज़ें करवाऊंगा। ठीक है, आपको बेस्ट मैं क्वांट दूंगा और रीजनिंग होगी आपके पास, इंग्लिश आपको अलग एक टीचर पढ़ाएंगे। क्लियर? तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए इस चैनल को, इस वीडियो को, और इस लाइक लाइक करना मत भूलिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। क्लियर? अब देखो इसमें क्या होता है, देखो सबसे पहले आपका वीकली शेड्यूल बनता है। आपका क्या बनता है बेटा? आपका वीकली शेड्यूल बनता है। क्लियर? अब इस वीकली शेड्यूल में कैसे काम करेंगे हम, देखिए आपके पास क्या होगा, आपको लेक्चर दिखाया जाएगा, आपको पोर्टल में लेक्चर शो होगा कि भाई ये लेक्चर कैसा है या कौन सा लेक्चर है। लेक्चर में तीन चीज़ें मिलेंगी, एक चीज़, दो चीज़ और नंबर तीन। ठीक है, अब लेक्चर में नंबर वन आपको क्या मिलेगी? लेक्चर की पीडीएफ, लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी। नंबर दो पे क्या मिलेगा? रिसोर्स चार्ट। ठीक है, और नंबर तीन पे आपको क्या मिल रहा है? सबसे पहले लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी, फिर रिसोर्स चार्ट मिल रहा है आपको, और नंबर तीन पे मिल रहा है आपको प्रैक्टिस शीट। ठीक है, नंबर तीन पे क्या मिल रहा है आपको? प्रैक्टिस शीट। कहने का मतलब क्या है, सबसे पहले क्या है, लेक्चर पीडीएफ, मतलब जो लेक्चर में मैंने करवाना है उसकी पीडीएफ ऑलरेडी पोर्टल पे होगी, आपको पहले ही शो हो जाएगी। क्लियर है कि हाँ आज हमने ये पढ़ना है, तो आप थोड़ा रिवाइज कर सकते हैं, थोड़ा देख सकते हैं उसको आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। रिसोर्स चार्ट में क्या होगा, उस चैप्टर की कोई थ्योरी हो सकती है, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ पॉइंट्स हो सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट लॉजिक्स हो सकते हैं। क्लियर? नंबर तीन पे क्या आपके पास? प्रैक्टिस शीट। प्रैक्टिस शीट क्या है? प्रैक्टिस शीट वो शीट होगी जिसके अंदर क्वेश्चंस होंगे जो आज क्लास में किए वैसे मिलते जुलते कुछ क्वेश्चंस होंगे उसके पास। क्लियर? तो ये तीन चीजें आपको कहाँ मिल रही है? ये तीन चीजें मिल रही हैं आपको लेक्चर के साथ। उसके बाद क्या होगा, ठीक है जी, उसके बाद क्या होगा, ये प्रैक्टिस शीट को हम डिस्कस करेंगे यहाँ साढ़े चार से पाँच बजे। बेसिकली तो ये लेक्चर तीस मिनट ज़्यादा होगा, ठीक है, सॉरी तीस मिनट ज़्यादा होगा। इसमें तीस मिनट में क्या होगा आपके पास, अब इस 30 मिनट में क्या होगा, ये प्रैक्टिस कम डाउट सेशन है, तो ऐसा नहीं है बाकियों की बजाय बाकी जैसे जगह होता है पूरे हफ्ते का एक दिन डाउट लो, नहीं, जो डाउट है सेम क्लास में सेम टाइम पे आप एक तरह से डिस्कस करो टीचर के साथ और वहीं खत्म करो उसको। क्लियर, खत्म करो, चाहे वो प्रैक्टिस आपका डाउट सेशन हो, कोई नया क्वेश्चन भी हो सकता है, कोई प्रीवियस ईयर भी हो सकता है, कोई और क्वेश्चन भी हो सकता है, बट जरूरत नहीं पड़ती उसकी। क्लियर। उसके बाद होता है आपका वीकली टेस्ट, वो होता है आपका संडे को 1 बजे। क्लियर। वो क्या होता है बेटा, वो होता है हर संडे को 1 बजे, जो कि पोर्टल पर अपडेटेड है, और उसका मिलता है आपको वीडियो सोल्यूशन। क्या मिलता है इस पे, इसका आपको मिलता है वीडियो सोल्यूशन। अब वीडियो सोल्यूशन मिल रहा है, अब वीडियो सोल्यूशन कब मिलेगा, मतलब आपको मंडे को अपडेट हो जाएगा ये, ठीक है, मंडे को ये लेक्चर से पहले अपडेट हो जाएगा। क्लियर। तो ये था इस पूरे जीरो टू हीरो बैच का ब्यौरा जो मैंने आपको दिया। क्लियर। अब इतना करने के बाद मुझे नहीं लगता कि भैया ये टारगेट हमारा पता क्या, hundred plus marks, hundred plus marks हमारा टारगेट है। क्लियर। तो भैया इतने मार्क्स के लिए जाएंगे तो क्वालिफिकेशन केस में जो बाकी बच्चे भागे उससे बहुत आगे जाओगे आप। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है मेरे पास, नेक्स्ट है बेटा मेरा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, प्लीज इसे ज्वाइन कीजिए। और अगर आप जुड़ना चाहें तो ये मेरे पास नंबर दिया है nine five one triple seven one six five one, इस नंबर पर आप कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं और इसको व्हाट्सएप भी आप कर सकते हैं। तो टीम आपसे अपना जुड़ जाएगी, कुछ आपको करना नहीं पड़ेगा। कोई डाउट हो कुछ हो तो यहाँ पूछ सकते हैं। क्लियर। चलिए भाई, पहला क्वेश्चन आज की क्लास का बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा। देखो इसको दो ढंग से बताऊंगा मैं। चलिए, A B C and D E F are both 3 digit number such that A B C D and F are distinct non zero digits such that A B C plus D E F. देखो मतलब ऐसा दिया A B C D E F, ये क्या आपके पास एक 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 और ये ऐसे आपके पास। क्लियर। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं आपको क्या बता रहा हूं। देखो उसने कहा नॉन जीरो नंबर और डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग नंबर होंगे सारे, ये नंबर जुड़ो एक साथ, मतलब ऐसे नहीं होगा यहाँ चार ले लिया यहाँ चार ले लिया, ऐसा नहीं, अलग अलग सारे। ठीक है। चलो मैं पहले सी और एफ को ना देखो क्या रखता हूँ, <coughs> इसको मैंने 4 रखा, इसको मैंने 7 रखा, <coughs> क्योंकि डेफिनेटली मुझे यहाँ पे 11 चाहिए, तभी तो मैं एक लाऊंगा यहाँ पे। क्लियर है। सपोज करो मैंने सी और एफ को 4 7 रखा, अब डिपेंड नहीं करता कि आपने एफ को 4 रखा है कि सी को 4 रखा है। ठीक है। अच्छा यहाँ पे आ गया एक, फिर भाई यहाँ पे भी एक आ गया। अब सी और एफ, सॉरी यहाँ नहीं अगले वाले पे, देखो यहाँ पे एक, क्लियर। चलो जी, अब मैंने इसको देखो क्या रखा, इसको रखा मैंने, आ, इसको मैं क्या रख सकता हूँ, अगर इसको मैं देखो मुझे बी और ई, बी प्लस ई कितना चाहिए अब, देखो बी प्लस ई मुझे चाहिए दस, तो क्या दो और आठ रख दूं? अगर बी को मैंने रखा दो और ई को रखा मैंने आठ, ठीक है, मतलब बी और ई कितना हो गया मेरे पास, दो और आठ, है ना, मतलब अभी तक कोई नंबर रिपीट नहीं, आठ दो दस ग्यारह, एक यहाँ और एक यहाँ। <clears throat> अब ए प्लस डी कितना चाहिए मुझे, ये भी दस चाहिए, तो क्या एक और नौ रख सकता हूं मैं, एक और नौ रख सकता है। देखो अभी भी मेरे पास चार सात दो आठ एक नौ, इसमें से कोई भी नंबर रिपीटेड नहीं है भाई, कोई भी नंबर रिपीटेड नहीं है। तो ये लॉजिक बन गया, बड़े सारे लॉजिक बन सकते हैं, बट उसने मुझे क्या बोला है, इन सब की वैल्यू ऐड करके देखो ये कितना हो गया ग्यारह, सॉरी ग्यारह प्लस दस इक्कीस प्लस दस कितना हो गया इकतीस हो गया। अब मेरी बात एक ध्यान से सुनना आप जरा, आप कर तो रहे हो, ये एक आ गया नाइन आ गया है ना, नाइन वन कुछ भी रख लो। मुझे एक बात बताइए, लास्ट के जो दो नंबर्स हैं, मतलब एक्चुअली इसको आप लिख कैसे रहे हो, आप लिख रहे हो हंड्रेड ए प्लस, या आप लिखो हंड्रेड प्लेस पे ए है, टेंथ प्लेस पे बी और सी इतने पे, ठीक है। <coughs> चलो इसको इस लॉजिक से रहने दो। मैं एक बात बोलूं, सी और एफ को मिला के हमेशा ग्यारह आना चाहिए, सी और एफ के आप कोई भी वैल्यू रखो मुझे हमेशा ग्यारह चाहिए, है ना। मतलब ये दो डिजिट मुझे ग्यारह दे रहे हैं, एक जाएगा एक ऊपर जाएगा, इसका मतलब बी और ई मुझे कितना देंगे, बी और ई मुझे दस देंगे नहीं देंगे। ये क्वेश्चन पेन चलाने वाला भी नहीं था अगर मैं बात करूँ तो, बेसिकली मैंने चला के दिखा दिया, बट मैं लॉजिकली समझा रहा हूँ क्यों, क्योंकि सी और एफ तो मुझे ग्यारह देंगे, बी और ई कितना देंगे मुझे दस, ग्यारह दस इकतीस, और ए और डी कितना देंगे मुझे, वो भी दस देंगे, नौ और एक दस, यहां से दस, यहां से दस और यहां से ग्यारह, कितना हो गया इकतीस। बात खत्म, कुछ नहीं करना था आपको, बस ये समझ आना चाहिए कि कैरी जब एक जाएगा ना, जब एक कैरी होगा तो अपने आप वो वैल्यू आपको कुछ वैल्यू देके जाएगी। डन। तो ये क्या था आपके पास सोल्यूशन था, तो कितना आ गया ऑप्शन नंबर डी, कुछ करने की जरूरत नहीं। चलो D is a three digit number such that the ratio of number to the sum of digit is least. What is the difference between the digit at the hundredth place and the digit at the unit place of D? देखो बहुत इजी क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन थोड़ा सोचने वाला था, ये भी सोचने वाला इजी है। देखो क्या, D is a three digit number such that the ratio of number, देखो रेशियो ऑफ नंबर मैंने माना भाई ए बी सी कोई नंबर है, है ना, two digit A plus B, ये मुझे लीस्ट चाहिए, ये मुझे क्या चाहिए, लीस्ट चाहिए, मतलब ये मुझे क्या चाहिए मैक्सिमम, और ये मुझे क्या चाहिए, मिनिमम। कैसा ही होगा? कोई भी चीज मिनिमम वैल्यू कब एक्वायर करेगी, पी अपॉन क्यू के केस में, जब आपका डिनोमिनेटर बड़ा होगा बहुत ज्यादा न्यूमिनेटर से, बेसिकली यही होगा, कहने का मतलब यही है ना। ठीक है जी, अब देखो जरा, इसका मतलब A B C upon A plus B plus C. अब मुझे एक बात बताओ बेटा, अगर मैं बात करूं ये क्या hundred A plus ten B plus C divided by A plus B plus C. देखो जरा सा कॉमन सेंस लगाओ, जरा सा कॉमन सेंस लगाना है। अगर मैं ए को वन पुट करता हूं, ए को मैंने वन पुट किया, अच्छा क्या इसमें जीरो जीरो उधर रखा, डी डी, देखो मैं यहाँ पे ए बी सी में से किसी को जीरो नहीं लूंगा, अगर जीरो लूंगा तो वहां पे मेरे पास वैल्यू जनरेट हो जाएगी जो कम आएगी, मतलब मुझे मैक्सिमम चाहिए। अगर मैंने ए को वन लिया, ए को वन लिया तो ये कितना आ गया हंड्रेड। चलिए जी, बी और सी को मैक्सिमम ले लो, क्योंकि अगर मैं इसको वन से ज्यादा बड़ा लेता हूं ना तो 200, 300, 400, 500 वो नंबर्स और बड़े आएंगे, और जितना बड़ा नंबर, इसका मतलब अगर ए की वैल्यू मैंने एक बढ़ाई, वो नंबर एक नहीं बढ़ा, वो नंबर एक्चुअली सौ बढ़ गया। सपोज करके देखो, अगर ए को मैंने वन पुट किया तो सौ आ गया, ए को टू पुट करूंगा दो सौ, यानी जो मेरा टोटल सम था वो दो सौ बढ़ गया, और नीचे कितने का डिफरेंस आया एक। सपोज करो इसको मैं कुछ भी करूं, यहाँ पे अठारह आ रहा है, अब उन्नीस आ गया, ऊपर सौ बढ़ा, नीचे सिर्फ एक बढ़ा, तो लिस्ट नहीं आ सकता, वो मैक्सिमम वाले केसेस में पहुंच गया। ठीक है भाई, बी को नाइन पुट करो, कितना हो गया नब्बे हो गया, सी को भी नाइन पुट कर दो, ये भी नाइन, ये भी नाइन, क्लियर। तो ये कितना आ गया वन नाइनटी नाइन डिवाइडेड बाय कितना उन्नीस, ये लीस्ट वैल्यू है। <coughs> ठीक है, ये समझ आया, आना भी चाहिए। अब दूसरी बात सुनो, देखो मेरे पास तीन नंबर का सबसे छोटा डिजिट, मतलब सबसे छोटा नंबर सौ, उसके बाद मैं लूँ एक सौ पचास, उसके बाद लेता हूँ वन नाइनटी नाइन, है ना, क्योंकि उसके बाद देखो मैंने जो यहाँ इंप्लीमेंट किया यहाँ भी इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ। अगर मैं टू नाइनटी नाइन लेता हूँ, सपोज करो ये टू हंड्रेड आ गया, ये टू नाइनटी नाइन आ गया, जीरो वाले नंबर तो मैं लूंगा ही नहीं, मुझे वो नंबर चाहिए होंगे जो मेरे पास एक्चुअली में है, मतलब जीरो लूंगा तो डिनोमिनेटर में भी फिर जीरो ही लेना पड़ेगा मुझे। अब देखो नौ नौ अठारह एक उन्नीस, यानी one ninety nine divided by nineteen आ गया, यहाँ कितना आएगा टू नाइनटी नाइन डिवाइडेड बाय कितना नौ नौ अठारह तो बीस, मतलब ये कितना आएगा खुद करके देखो कितना आएगा डेढ़ सौ के आसपास, और ये कितना आ रहा है ये आपका दस ग्यारह के आसपास आ रहा है कुछ, समझ आ गई बात। तो यही लीस्ट आएगा मेरा। तो मुझसे क्या पूछ रहा है, find the difference between the digit hundred and the digit at the unit place, hundred और यूनिट, नौ माइनस एक कितना आ गया Option number C आठ is the right one. Clear? तो ये बहुत इजी क्वेश्चन था जो हमने किया, बट थोड़ा सा लॉजिकल समझ के करने वाला क्वेश्चन था ये। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन ये है भाई डेफिनेटली। देखो डेफिनेटली का मतलब क्या होता है, पहले समझे क्वेश्चन को। Three of the five positive integers P Q R S T are even and two of them are odd. मतलब आपके पास फाइव आपके पास इवन है और दो आपके पास ऑड है। Not necessarily in order. Consider the following, P Q R S T is definitely even, two P Q two R minus two S plus T is definitely odd. Which of the above statement is correct? चलो भाई पहले वाले को पकड़ते हैं जरा। उसने क्या बोला है, मेरे पास क्या है, P plus Q plus R minus S minus T, ये पांच आ गए। उसने कहा three of them positive integer are even, मतलब अगर मैं बोलता हूँ पी क्यू आर, मेरे पास तीनों इवन है, ठीक है। अच्छा इसको मैं ऐसे लिखूं, P plus Q plus R minus S plus T, ऐसे लिखूं। देखो और एस और टी मेरे क्या है भाई, ऑड। अब मुझे एक बात है, ऑड प्लस ऑड मेरे पास इवन होगा, ये मुझे इवन दे रहा है और ये मुझे क्या दे रहा है, ये भी मुझे इवन दे रहा है। तो इवन में से इवन माइनस करोगे तो इवन ही आएगा आपके पास। सोच के देखिए, मैंने सिंपल केस लिया, सिंपल कि ये तीनों इवन और ये दोनों ऑड, बात खत्म, क्लियर। तो ये पहला क्या होगा, पहले वाला मेरे पास होगा definitely even, is definitely even. तो क्या डेफिनेटली इवन हो सकता है? एक केस तो बन गया मेरा। दूसरा केस क्या इवन ही रहेगा हमेशा ये, ठीक है। तो ये मेरा इवन ही रहने वाला है, अब करके देख लेना इवन ही रहेगा ये, क्लियर। नेक्स्ट देखो जरा। अच्छा एक बात बताऊं, मेरे पास अगर कोई ऑड नंबर है उसको दो से मल्टीप्लाई करूं तो इवन बन जाएगा। जैसे वन है दो से मल्टीप्लाई करो टू, थ्री है दो से मल्टीप्लाई करो छः, यानी two P plus Q plus two R minus of two S plus T is definitely odd. वो कह रहा है भैया पक्की बात है ऑड ही रहेगा, कभी इवन नहीं हो सकता। देखो ये क्या मेरे पास इवन, ये क्या मेरे पास इवन, और ये मेरे पास क्या इवन, मतलब दो इवन में से एक इवन माइनस करोगे जब भी आपके इवन आएगा, ठीक है। फिर क्या बचा, Q plus T plus Q plus T. अब इस केस में मैंने माना कि मेरे पास क्या ये ऑड भी थे तो क्या दिक्कत है, इनमें से मैंने माना ये इवन है, ठीक है, और मैं मानता हूं भाई ये भी इवन है, ठीक है। मैंने पी क्यू आर एस, ये जो है मेरे पी आर और एस, मैंने बोला भाई पी मेरा क्या था, इसमें से क्या दिया थ्री मेरे को इवन दिए, मैंने माना ये इवन है, ये इवन है, और मैंने कहा था भाई मेरा एस भी इवन है, क्लियर। तो आर और पी मेरे क्या हो गया, ऑड हो गए, बट एक्चुअली में इवन हो गया अभी ये दो से मल्टीप्लाई करके, तो क्या हो गया, इवन में से अगर मैं इवन को ऐड कर दूंगा तो मेरे पास इवन आएगा, तो क्या होगा, डेफिनेटली ऑड, खत्म। तो क्या आएगा, ओनली वन, बिल्कुल सही आंसर इस क्वेश्चन का। तो सोचने वाली बात थी कि जब मैं दो से किसी नंबर को मल्टीप्लाई करूंगा डेफिनेटली वो क्या हो जाएगा आपके पास, ऑड, क्लियर, और सॉरी ऑड है तो इवन बन जाएगा। चलिए भाई, <coughs> consider the following in respect of prime number P and composite number C. देखो प्राइम नंबर कौन सा होता है, देखो जरा प्राइम नंबर कौन सा होगा आपका, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह, ठीक है जी। और कॉम्पोजिट नंबर कौन सा होगा आपका, चार हो गया, आठ हो गया आपका, नौ हो गया, बारह, ये सारे कौन सी कैटेगरी में आएंगे आपकी, ये सारे आएंगे आपकी कॉम्पोजिट की कैटेगरी में। क्या दिया भाई, P plus A upon P seven can never be even. देखो प्राइम ले लो कोई, इसका मतलब मुझे क्या चाहिए, इवन बनाने के लिए मुझे ऊपर एक सम चाहिए होगा। अगर मैंने बोला प्राइम, मैंने ग्यारह ले लिया और कॉम्पोजिट में से मैंने नौ उठा लिया, ठीक है, और ग्यारह माइनस नौ ये कितना हो गया मेरे पास, बीस बटे दो यानी दस आ गया। तो ये मेरे पास क्या हो गया, इवन हो गया। तो भैया पहला हो गया कैन बी इवन, हाँ यस सॉरी, पहला क्या हो गया मेरे पास, ट्रू हो गया, हाँ भी इवन हो सकता है। नेक्स्ट क्या है, two P plus C can be odd. देखो two into prime plus composite, ठीक है। अब मेरी बात सुनिए, अब two into prime plus composite, कोई भी प्राइम नंबर ले लो, मैंने टू ले लिया, टू इंटू टू, एक कॉम्पोजिट ले लो नाइन, कितना हो गया, तेरह आ गया, यस कैन बी ऑड, बिल्कुल जी हो सकता है ऑड, क्लियर। तो ये आपके पास बिल्कुल ऑड हो सकता है, क्लियर, क्योंकि सी मेरा क्या है, नाइन ले लिया मैंने, होगी बात। अच्छा थर्ड वाला क्या है, P into C can be odd, yes, prime into composite, बिल्कुल जी ग्यारह और नौ ले लो, बात खत्म होगी, यस हो सकता है आपके पास ऑड, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आज ले लेते हैं पाँच और नौ भी ले लो, जब भी आएगा तो आंसर कितना आ गया, one two and three, option number D is the right answer of this brilliant question, clear. तो ये दो हज़ार तेईस का जो पेपर था लेटेस्ट वो है डिस्कशन का हमने किया, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जल्दी से नोट कीजिए इसको। चलिए नेक्स्ट है मेरे पास माइक्रो कोर्सेज। माइक्रो कोर्सेज का कॉन्सेप्ट आपको पता है, अब जिसे पता है ठीक है, जिसे नहीं पता मैं बता देता हूँ भाई माइक्रो कोर्स क्या होता है। ये वो स्ट्रक्चर है, वो सिनेरियो है जहां पे आपको पूरा का पूरा कोर्स नहीं खरीदना, आपको सिर्फ वो चीज करनी है जो एक बेसिक होती है। कहने का मतलब क्या है, आपको वो करना है, मतलब आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक पे काम करना है जिस पे आप करना चाहें। टॉपिक हो गया आपका, सब टॉपिक हो गया, टॉपिक जैसे आप परसेंटेज कर सकते हैं, पूरा डी आई हो गया, टॉपिक हो गया, इसके सब टॉपिक कौन से, लाइन चार्ट हो गया, बार चार्ट हो गया, पाई चार्ट हो गया, आपका मिक्स चार्ट हो गया, इस तरीके से भी आप इसको कर सकते हैं। तो प्लीज देखते हैं फिर कैसे बनेगा ये, ठीक है। चलिए इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा बेटा आपको। <coughs> चलिए abhipedia dot Abhimanyu dot com, देखिए चूज एग्जाम करेंगे, staff selection commission SSC CGL, और माफ कीजिएगा CSAT, civil services CSAT. देखिए ऑल सब्सक्रिप्शन हैं या वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज हैं, यहाँ पे आ गया आपके micro courses for CSAT specially. यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, वरना nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप आप कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे अपना दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, कॉल में व्हाट्सएप करेंगे तो टीम आपसे जुड़ जाएगी, आप हमारे पास आएंगे, ठीक है। सबसे पहले मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बेटा बात करेंगे। इसमें क्या है मेरे पास, देखिए थ्री ट्रिपल फाइव मतलब तीन हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये का क्या है मेरे पास पूरा कोर्स है, बट सिर्फ नंबर सिस्टम करना है तो तीन सौ चौबीस रुपये का, ऑलमोस्ट बाईस से पच्चीस परसेंट आपके पास आ रहा है। आपको नो वेब नोट्स है, चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। वेब नोट्स, वेब नोट्स क्या होता है? वेब नोट्स आपके क्या नाम, वेब नोट्स आपके चैप्टर का वो पार्ट होता है <coughs> जहां पे कुछ थ्योरी हो सकती है आपके पास, ठीक है, कुछ आपके पास ट्रिक्स हो सकते हैं, कुछ फॉर्मुलाज हो सकते हैं, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं जिसके माध्यम से हम चैप्टर को अच्छे से समझें, ठीक है। चार सौ इक्कीस questions, previous year question plus आप इन क्वेश्चंस को टेस्ट के तौर पे भी दे सकते हैं। जैसे आप क्या कीजिए, आपने सपोज करो दस लेक्चर्स देख लिए, ठीक है, तीन सौ चौबीस रुपये का, उसके बाद क्या करें, नौ वेब नोट्स देख लिए और उसके बाद आप कह रहे हैं कि क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, तो आप बीस पच्चीस क्वेश्चन का सेट बना के दे सकते हैं। कैसे? टेस्ट के तौर पे दे सकते हैं बेटा आप इसको, क्लियर। जब आएंगे जुड़ेंगे तो अच्छे से पता चलेगा आपको, कुछ भी ऐसा नहीं है जो मिस होगा। नेक्स्ट सिंप्लीफिकेशन देखो, सिर्फ वन वन फोर रुपये का चार लेक्चर है, एक वेब नोट्स है और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। नेक्स्ट आ गया परसेंटेज आ गया, permutation combination, time and distance, average हो गया, और हर चैप्टर के साथ छह मिनट का ट्रायल दिया गया। पसंद आए तो कीजिए, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं, बट छह मिनट तो फ्री है ना। सारे चैप्टर के छह छह मिनट देखो, कुछ तो सीखने को मिलेगा। कई बार कुछ छोटी चीज ऐसी समझ आ जाती है ना और पेपर में आ जाती है डायरेक्टली, क्लियर। चलिए ये देखिए, जैसे मैं बता रहा था पाई चार्ट है और लाइन चार्ट सिर्फ फिफ्टी वन रुपीज का एक लेक्चर, एक वेब नोट्स और एक सौ छत्तीस एमसीक्यूज, क्लियर। नेक्स्ट आपके पास जैसे मेंसुरेशन प्रॉब्लम है, जिसे एलसीएम एचसीएफ सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पे। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, देखिए नेक्स्ट है लॉजिकल रीजनिंग एंड एनालिटिकल एबिलिटी, पूरा बंडल टू सिक्स फोर सिक्स का। बट अगर आप सिर्फ और सिर्फ पजल टेस्ट करना चाहते हैं तो टू फोर्टी फाइव रुपये का, रैंकिंग ऑर्डर करना चाहते हैं तो तीस का, स्टेटमेंट कंक्लूजन फोर्टी टू का, डायरेक्शन सेंस वन ट्वेंटी one, syllogism है one fifty four, cube and dice eighty five. और हर चैप्टर के साथ छह मिनट का ट्रायल है, तीन सॉरी वेब नोट्स हैं और आपके पास एमसीक्यूज आपको देखने को मिल रहे हैं, क्लियर। चलिए last but not the least बात करूंगा मैं आपसे इंग्लिश की।
चलिए इंग्लिश की बात करें तो बेटा चार सौ बारह रुपये का पूरा बंडल है। इसके अंदर क्या मिलेगा आपको, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और वर्ड बिल्डिंग मिलने वाला है। अब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की बात करें थ्री फोर्टी एट रुपीज़ का है, सिर्फ छह लेक्चर से एक बार नोट से ऑलमोस्ट थाउजेंड के अराउंड क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं मुझे यहाँ पे। मैं आपको एक राय दूंगा, अगर आप ये कर रहे हैं ना तो पूरा बंडल ले लो। क्यों? आपको कॉम्प्रिहेंशन में कई बार टिपिकल वर्ड्स आते हैं, एंटोनिम सिनोनिम हो गया आपका, ठीक है, वोकैबुलरी बोलते हैं बेसिकली। तो ये क्या course cover frequently asked question on antonym and synonym in various exam, सिर्फ पैंसठ रुपए के और और मैं दो सौ के अराउंड इसमें क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। क्लियर? तो please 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 like share and subscribe this channel as well as the video. तो आपको डिस्क्रिप्शन में बेटा मिलने वाला है लाइव को, माफ कीजिएगा, आपके हाँ लाइव कोर्स का लिंक, आपके फुल कोर्स का, माइक्रो कोर्स का और व्हाट्सएप का। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब चैनल को करना मत भूलिए। Thank you.